तो वेरी गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है दोस्तों आप सबका। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आज का ये सेशन है, इसको कंप्लीट देखना है। आज हम जो Computer से संबंधित जो है MCQ को देखेंगे और इसे आप कंपेयर कर सकते हैं दोस्तों कि आपको जो है इस विषय से संबंधित नॉलेज कितना है, आपकी जो तैयारी है वो सही दिशा में जा रहा है कि नहीं, ठीक है। वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों, है ना। प्रश्नों की संख्या बहुत ही अधिक है, ध्यान दीजिएगा, वीडियो को कंप्लीट देखना है। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, पहला प्रश्न। और हाँ, जिस प्रश्न में दोस्तों विरोधाभास हो उस प्रश्न का जो उत्तर है दोस्तों आप अपने विवेक से लीजिएगा और हो सके तो कमेंट्स में करिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न देखिएगा। देखिए कैश मेमोरी किस प्रकार का मेमोरी है, तो कैश मेमोरी दोस्तों देख लीजिएगा, ए बी सी डी चार ऑप्शन है और इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही है दोस्तों, वोलाटाइल, ठीक है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, वोलाटाइल, वोलाटाइल मतलब क्या होता है दोस्तों, अस्थायी मेमोरी है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कैश मेमोरी किस प्रकार का मेमोरी है, तो ध्यान दीजिएगा वोलाटाइल, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न हो गया, दूसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए रजिस्टर किस प्रकार की मेमोरी है। देखिए छोटा छोटा प्रश्न है लेकिन इम्पोर्टेंट है, है ना, याद होना चाहिए ये। तो ये भी रजिस्टर किस प्रकार की मेमोरी है, तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि रजिस्टर भी क्या है, वोलाटाइल मेमोरी है, ठीक है। वोलाटाइल मतलब अस्थायी मेमोरी है, ओके। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, यह है देखिए सभी प्रकार सभी प्रकार की गणितीय और लॉजिक संबंधी कार्य होता है। तो लइका खिलवाड़ी प्रश्न, लेकिन फिर भी बनना चाहिए, है ना। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट मतलब ए एल यू, ओके। अगला प्रश्न ये है, देखिए दोस्तों अगला प्रश्न देखिए किस मेमोरी का प्रयोग डाटा इंस्ट्रक्शन को स्टोर करने के लिए किया जाता है, तो किस मेमोरी का प्रयोग, तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर दोस्तों बी सही है आपका, रजिस्टर, ओके। अगला प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए निम्नलिखित में से सबसे तेज मेमोरी किसकी होती है, तो सबसे तेज मेमोरी होती है दोस्तों देख लीजिएगा ए बी सी या डी, तो इसका जो सही आंसर है correct answer option number C है दोस्तों, कैश मेमोरी की होती है, ठीक है। ऐड कीजिएगा, सबसे तेज मेमोरी किसकी होती है, तो कैश मेमोरी की, ओके। अगला प्रश्न ये है, देखिए रोम निम्नलिखित में से किस प्रकार का डिवाइस है, तो रोम पूछा गया है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा रोम जो है है ना इनबिल्ड होता है पहले से ही मदरबोर्ड में, है ना। तो ये याद रखना दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है, रोम जो है स्थायी मेमोरी है, पूछा जा सकता है एग्जाम में दोस्तों, स्थायी मेमोरी मतलब नॉन वोलाटाइल मेमोरी, ठीक है। स्थायी मेमोरी है रेम, रोम, ठीक है, रेम नहीं माफ करिएगा रोम, ओके। अगला प्रश्न ये है, देखिए सहायक मेमोरी निम्नलिखित में से किस प्रकार का डिवाइस है? तो सहायक मेमोरी किस प्रकार का डिवाइस है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो ये किस प्रकार का जो है ऑप्शन नंबर देखिए, है ना, ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, याद रखना है। नॉन वोलेटाइल मेमोरी है सहायक मेमोरी, ठीक है। नॉन वोलेटाइल मतलब दोस्तों स्थायी। ओके, अगला प्रश्न ये है, देखिए ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ को एक्सेस करने के लिए यूज़ की जाने वाली माउस टेक्निक को क्या कहती हैं? एक मिनट दोस्तों, मोबाइल को ना मैं थोड़ा सा, है ना, तो देखिए हम लोग राइट ये बोल रहे हैं कि ऑब्जेक्ट की दोस्तों है ना प्रॉपर्टी को जो है एक्सेस करने के लिए यूज़ की जाने वाली माउस टेक्निक को क्या कहती हैं? तो क्या कहते हैं दोस्तों? राइट क्लिकिंग कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, राइट क्लिकिंग है ना, तो राइट क्लिक करके ही दोस्तों हम लोग ऑब्जेक्ट की जो है प्रॉपर्टी में जाते हैं, है ना, तो ये याद रखना है। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, टैब की का प्रयोग किस लिए किया जाता है? तो किस लिए किया जाता है टैब की का प्रयोग? देख लीजिएगा, ऑप्शन है, आ, करेक्ट आंसर कौन सा है? ऑप्शन नंबर दोस्तों सी सही है, पैराग्राफ इंडेंट करने के लिए। हो सके तो साथ में चलिएगा, ऑप्शन दीजिएगा अगर आपको जवाब पता होता है तो। ओके, अगला प्रश्न ये है, देखेंगे। देखिए एम एस वर्ड में फाइल को सेव है ना, सेव एस करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? तो किस शॉर्टकट की का देख लीजिएगा, है ना, फाइल को सेव करने के लिए पूछा गया दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर देखिए है ना डी सही है दोस्तों, एफ बारह। ओके, अगला प्रश्न देखिए, ट्रांजिस्टर किस धातु का बना होता है? तो तीन टांग वाला ट्रांजिस्टर देख लीजिए, सही आंसर है दोस्तों। ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर आपका डी सही है दोस्तों, सिलिकॉन का बना होता है। ओके, ऐड कीजिएगा सिलिकॉन, है ना। अगला प्रश्न ये है, देखिए पावर पॉइंट में स्लाइड शो के लिए निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न, लइका खिलवाड़ी प्रश्न है, लेकिन फिर भी बनना चाहिए दोस्तों। और सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी सही है। ओके, एफ फाइव को दबाते हैं, फिर उसके बाद जो है स्लाइड शो प्रारंभ हो जाता है, ठीक है। और स्लाइड शो से बाहर जाने के लिए इसके बटन का यूज़ करते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। Okay, E S C. Okay, देखिए यदि आप वार्म बूटिंग कर रहे हैं तो आप खाली स्थान कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं दोस्तों? यदि आप जो है वार्म बूटिंग कर रहे हैं तो देखिए, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों। याद रखना है computer को रीस्टार्ट कर रहे हैं जो कि पहले से ही ऑन है। ओके, ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों। अगला प्रश्न ये है, वायरस खाली स्थान होता है दोस्तों। वायरस का फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर देख लीजिएगा, वायरस क्या होता है दोस्तों? तो वायरस होता है ऑप्शन नंबर ए, याद रखना है, vital in vital information resource under siege. Okay, option A सही है, है ना। फुल फॉर्म याद रखना है दोस्तों, वार्डन बनना है हम लोग को ज़रूरी है, ठीक है। चलिए इंटरनेट डीएनएस में है, इंटरनेट डीएनएस में क्या है दोस्तों देख लीजिएगा, ऑप्शन ए बी सी या डी।
तो इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सही है, domain name, domain name system, DNS का फुल डोमेन नेम सिस्टम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, ये है देखिए मदद, हेल्प के लिए फंक्शन की है। तो मदद के लिए हम जैसे किसी चीज़ का मदद हमको चाहिए तो उसके लिए हमको क्या बटन प्रेस करना पड़ेगा दोस्तों? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर देखिए ए सही है, एफ वन, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। और हाँ, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, है ना। यूट्यूब में बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है, पढ़ाई से ज़्यादा। शेयर कर दीजिएगा। देख लीजिए, है ना, निम्न में से किन में, निम्न में से किस में बाइट्स के बढ़ते क्रम को सही, है ना, दिखाया गया। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बाइट्स के बढ़ते क्रम को दिखाया गया है, देख लीजिएगा। आ, इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी सही है, ध्यान दीजिएगा। पहला जो है आपका केबी आएगा, केबी मतलब किलोबाइट। दूसरे के बाद उसके बाद जो है बढ़ते क्रम में बोला गया ना, ठीक है, केबी आएगा, फिर एमबी आएगा, एमबी मतलब मेगाबाइट दोस्तों, फिर है ना जीबी आएगा, गीगाबाइट, फिर आपका देखिए टीबी आएगा, टेराबाइट, फिर आपका है ना देखिए है ना पेटाबाइट, ठीक है, ध्यान दीजिएगा पीबी, ओके, पेटाबाइट। तो है ना किलोबाइट, मेगाबाइट, गीगाबाइट, टेराबाइट और उसके बाद आपका है ना पेटाबाइट। इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, नोट डाउन करना है तो कर लीजिएगा दोस्तों, इसका पीडीएफ आपको नहीं मिलेगा, देख लीजिए। देखिए ईमेल में बीसीसी क्या है दोस्तों? ईमेल में बीसीसी है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अगला देखिए, देखिए कैप्स लॉक, नम नम्स लॉक कुंजियाँ खाली स्थान कहलाती है। तो क्या कुंजियाँ कहलाती है दोस्तों? देख लीजिएगा, ऑप्शन ए बी सी या डी है दोस्तों। इसका जो सही आंसर है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है दोस्तों, टॉगल कुंजियाँ हैं, ठीक है, ऐड कीजिएगा, टॉगल कुंजियाँ हैं। ओके, अगला प्रश्न देखिए, खाली स्थान एक प्राइवेट आईपी एड्रेस है, तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों ये आपका है ना प्राइवेट आईपी एड्रेस है। ओके, अगला प्रश्न है देखिए डेस्कटॉप Computer निम्न नाम से जाना जाता है, तो डेस्कटॉप Computer को और किस नाम से जाना जाता है देख लीजिएगा। तो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी सही है, पर्सनल Computer के नाम से भी जाना जाता है। डेस्कटॉप मतलब जिसको डेस्क पर रख कर दोस्तों चलाया जाता है उसको क्या बोलते हैं? डेस्कटॉप। ओके, अगला प्रश्न, वह प्रोग्राम जो अन्य प्रोग्रामों में बदलाव करके संक्रमित कर देता है क्या कहलाता है दोस्तों? संक्रमित कर देता है मतलब क्या होता है, वो क्या होता है, है ना, तो बीमार कर देता है Computer को दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, वायरस। ओके, ऐड कीजिएगा वायरस। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं है? तो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ऑप्शन है ए बी सी या डी।
करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर देखिए बी सही है। एम एस एक्सेल ये वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं है, बाकी M S Word, WordPad, Notepad ये क्या है, वर्ड प्रोसेसिंग में आता है, ठीक है, ऐड कीजिएगा ये सबको। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए वायरस होते हैं, तो वायरस क्या होते हैं दोस्तों? देखिए ये होता है दोस्तों मानव के द्वारा बनाया जाता है। वायरस को क्या मानव निर्मित होते हैं और उसके बाद संक्रमण के लिए computer में भेज दिए जाते हैं किसी न किसी माध्यम से, ठीक है। चलिए देखिए किसी प्रिंटर की गति का मात्रक क्या है, तो क्या है दोस्तों उसकी जो है गति का मात्रक होता है बी, पेजेस पर मिनट, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न ये है, देखिए निम्नलिखित में से सबसे बड़े माप वाली मेमोरी कौन सी है? सबसे बड़ी इनमें से देख लीजिएगा, तो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही है, पेटाबाइट। ओके, अगला प्रश्न देखिए एम एस वर्ड क्या है दोस्तों, ए बी सी या डी। देखिए ए बी सी डी या फिर ऑप्शन नंबर देखिए इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, एम एस वर्ड यही है। ओके, अगला प्रश्न देखिए निम्न में से कौन सी कमांड को computer में थ्री डी है ना, देखिए थ्री फिंगर सैल्यूट के नाम से भी जाना जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है और हट के प्रश्न है दोस्तों, है ना, थ्री फिंगर के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए है दोस्तों, कंट्रोल अल्ट और डिलीट, ठीक है। इसी के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, computer को अगर रीस्टार्ट करना हो तो रीस्टार्ट के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। टास्क मैनेजर में जाने के लिए भी अल्ट कंट्रोल डिलीट बटन एक साथ दबाती हैं। ओके, ऐड कीजिएगा ये सब। चलिए अगला प्रश्न है, देखिए computer प्रोग्राम में गलती को कहा जाता है, तो computer प्रोग्राम में गलती को क्या कहा जाता है दोस्तों, बग कहा जाता है, बग बग करते हैं, बग, ठीक है, याद रखिएगा बग, है ना। लइका खिलवाड़ी प्रश्न लगता है लेकिन हम लोग है ना एग्जाम में गलत कर देते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है, लइका खिलवाड़ी प्रश्न नहीं समझना है ना। अगला प्रश्न ये है, देखिए वाईफाई का विस्तारित रूप क्या है, तो वाईफाई का जो है पूर्ण नाम क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, वायरलेस, ठीक है, क्या है, वायरलेस, देखिए डिफिलिटी, ठीक है, ध्यान दीजिएगा वायरलेस डिफिलिटी। ओके, अगला प्रश्न देखिए एक किलोबाइट में कितने बिट्स होते हैं, तो जवाब दीजिएगा दोस्तों, कमेंट्स में भी जवाब देते जाइए, ठीक है। लाइव चैट चल रहा होगा तो वहाँ भी आपको जवाब देना है, है ना। चलिए देखिएगा एक किलोबाइट में कितने बिट्स होते हैं दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए सही है, एक हज़ार चौबीस बिट्स। ओके, तो याद रखिएगा इसको, है ना, वन के बी में। चलिए मॉडेम किस प्रकार का उपकरण है दोस्तों, तो मॉडेम जो है ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, ये इनपुट और आउटपुट दोनों डिवाइस है मॉडेम, ध्यान दीजिएगा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न ये है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है दोस्तों, सर्च इंजन नहीं पूछा गया, तो गूगल हो गया, तो गूगल जो है क्या है आपका सर्च इंजन है। क्रोम याहू जो है सर्च इंजन है, बिंग भी सर्च इंजन है, लेकिन क्रोम क्या है, ब्राउजर है दोस्तों, याद रखना क्रोम क्या है, ब्राउजर है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, खालिस्तान इंटरनेट पर एक सूचना स्थान है जिसमें डॉक्यूमेंट और अन्य संसाधन संग्रहित किए जाते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिएगा ऑप्शन है, है ना। तो देखिए ये है ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, वर्ल्ड वाइड वेब जिसको डब्ल्यू डब्ल्यू कहती हैं। इसके जो है ना आविष्कारक कौन है, आप लोग कमेंट्स करके बताइएगा, ठीक है, है ना। और आप लोग कमेंट्स करते हो कि बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछते हो, तो प्रश्न नहीं पूछेंगे दोस्तों, है ना, पढ़ रहे हो तो आपको जवाब देना तो पड़ेगा, है ना। चलिए अगला प्रश्न ये है, देखिए एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या है, लइका खिलवाड़ी प्रश्न है, कई बार पूछा गया है, ध्यान दिएगा दोस्तों इसको। करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए है, hyper text transfer protocol. Okay, add कीजिएगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ओके, अगला प्रश्न देखिए, भारत में विकसित सुपर Computer का नाम क्या है दोस्तों, तो भारत में विकसित सुपर Computer का नाम है दोस्तों परम। और पहला जो सुपर Computer है वो कौन था, ध्यान दीजिएगा, कमेंट्स में करिएगा। ओके, चलिए एक देखिए बता ही देते हैं, तो परम जो है देखिए परम आठ हज़ार, ठीक है। चलिए देखिएगा, मैं गलत होगा तो दोस्तों कमेंट्स में करिएगा, ठीक है, मैं गलत हो जाऊंगा तो। देखिए ये वाला प्रश्न है, देखिए Computer मॉनिटर रिजोल्यूशन को खाली स्थान में मापा जाता है, तो Computer मॉनिटर को दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, तो पिक्सल की संख्या के आधार पर भी मापा जाता है, ठीक है, रिफ्रेश रेट के आधार पर भी मापा जाता है, है ना, ध्यान दीजिएगा। ओके, तो पिक्सल की संख्या के आधार पर मापा जाता है, ठीक है, याद रखना है Computer मॉनिटर को। ओके, अगला प्रश्न ये है, देखिए वह मेमोरी जिसे प्रोसेसर अधिक आसानी से एक्सेस कर सकता है, तो देखिए प्रोसेसर जो है आसानी से एक्सेस कर सकता है दोस्तों, इसीलिए उसका स्पीड ज़्यादा होता है, हम लोग पढ़े थे कैश मेमोरी, है ना। चलिए अगला प्रश्न ये है, देखिए एक्सेल में सभी सूत्र खाली स्थान से प्रारंभ होते हैं, तो ये दोस्तों बराबर करके जो है प्रारंभ होता है, ठीक है, इक्वल, है ना, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न देखिए, बाद में शीघ्रता से एक्सेस करने के लिए वेब पेज पर स्टोर की गई लिंक कहलाती है, तो क्या कहलाती है ये दोस्तों, असिस्टेंट कहलाती है, क्या, असिस्टेंट। ओके, अगला प्रश्न ये है, देखिए लॉगिन, लॉगिन नेम और पासवर्ड के सत्यापन के रूप में जाना जाता है, तो ये दोस्तों देखिए लॉगिन नेम और सत्यापन करना है तो क्या करना, क्या कहलाता है, है ना, तो ऑथेंटिकेशन, ध्यान दीजिएगा authentication, option number C. Next प्रश्न देखिए, एक्स एक्सी एक्स क्यू एल है ना, एक्स क्यू एल शब्द जो है संक्षेप में होता है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है, ध्यान दीजिएगा, इस है ना स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज, जो कि डी बी एम एस में प्रयोग करते हैं ना, है ना। चलिए ये वाला प्रश्न, ओरेकल एक है खाली स्थान है, ओरेकल क्या है दोस्तों देख लीजिएगा, ए बी सी या डी। ओरेकल है दोस्तों आर डी बी एम एस, ध्यान दीजिएगा R D B M S, okay, database management software, okay. तो आर डी बी एम एस है ना, याद रखना है आर का ओरेकल, ओके। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए एम एस वर्ड दस्तावेज में सभी टेक्स्ट का चयन है ना निम्न द्वारा होता है। तो एम एस वर्ड में दोस्तों दस्तावेज में सभी टेक्स्ट का चयन किसके द्वारा होता है? अगर हम लोग को सभी जो है एम एस वर्ड जो डॉक्यूमेंट, देखिए डॉक्यूमेंट मतलब दस्तावेज, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में है ना कितना हिंदी सुंदर है, देखिए दस्तावेज है ना, अगर हम इसी को बोले दस्तावेज तो आदमी को समझ में नहीं आएगा, लेकिन डॉक्यूमेंट समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट में दोस्तों सेलेक्ट ऑल करेंगे ना तो ये सभी जो है जितने भी टेक्स्ट वैक्स लिखा रहेगा वो जो है सेलेक्ट हो जाएगा, ओके। चलिए, और अगर Computer का प्रश्न आता है दोस्तों तो हिंदी और इंग्लिश को दोनों को ध्यान से पढ़ना है, है ना। हम लोग भी इतने समय से एग्ज़ाम दिला दिला के थक गए हैं, इसीलिए हम लोग का नौकरी नहीं लगा और इसीलिए हम लोग क्या है यूट्यूब में आ गए है ना। तो वही है दोस्तों, है ना, जो आदमी सक्सेस आदमी से नहीं सीखता है, फेलर आदमी से सीखिए कि वो जो है कहाँ कहाँ गलती किया है, इसीलिए उसका नौकरी नहीं लगा, इसीलिए वो यूट्यूब में पढ़ा रहा है, है ना। तो वही है, जो सत्य है सो सत्य है दोस्तों, ठीक है। इतने सारे वीडियो बना चुके हैं हम लोग, ज्ञाता हो जाते हैं ना, तो निकल जाता, लेकिन नहीं निकला, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से पढ़िए, है ना, पढ़ना ज़रूरी है। प्राइवेट नौकरी में तो इतना शोषण है कि हालत ख़राब हो जाता है, इसीलिए क्या है सरकारी नौकरी ज़रूरी है, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये वाला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा Computer का गुण नहीं है? देख लीजिएगा दोस्तों, ए बी सी या डी। तो ये दोस्तों विविधता है ना, विविधता सही है। तो ये ऑप्शन नंबर दोस्तों जल्द निर्णय लेने की क्षमता, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा गुण नहीं है? शुद्धता है, शुद्धता है, जल्द निर्णय लेने की क्षमता है, शुद्धता भी है दोस्तों। तो विविधता, ठीक है, विविधता ये, ओके। चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, एम एस एक्सेल में खाली स्थान को एक से क्रमांक दिया जाता है तथा खाली स्थान ए को क्रमांक दिया जाता है। तो ये दोस्तों रो और कॉलम है ना, होता है कि नहीं, रो और कॉलम, ठीक है, याद रखिएगा रो और कॉलम। चलिए ये वाला प्रश्न एक मिनट देख लीजिए, हालत ख़राब हो जाता है यार, ये भी है ना। तो कैसे हो आप सब लोग? चलिए तो कमेंट्स में करिएगा, है ना।
देखिए सी ए डी है ना, तो सी ए डी का जो संक्षिप्त संक्षिप्त नाम क्या है, तो सी ए डी का दोस्तों संक्षिप्त नाम है कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन, है ना। सी ए डी मतलब कैड होता है ना, ठीक है, कैड का जो है संक्षिप्त नाम पूछा गया है, तो कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन। ओके, अगला प्रश्न है, देखिए द्विधारी पद्धति का प्रयोग करने वाले कंप्यूटर को क्या कहते हैं दोस्तों, तो द्विधारी कंप्यूटर जो कि जीरो और वन के रूप में होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो डिजिटल कंप्यूटर, है ना। तो ये है डिजिटल कंप्यूटर, है ना। लइका खिलवाड़ी प्रश्न, भारत में सिलिकॉन वैली कहाँ स्थित है दोस्तों, तो सिलिकॉन वैली है ऑप्शन नंबर आपका देखिए सी सही है, बेंगलुरु, ठीक है। साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है ये भी कमेंट्स करिएगा। देखिए विशेष रूप से डिजाइन किए गए कंप्यूटर चिप जो किसी अन्य डिवाइस के अंदर रहते हैं कहलाते हैं, तो ये दोस्तों किसी देखिए एम्बेडेड कंप्यूटर, उसको क्या बोलते हैं, एम्बेडेड कंप्यूटर। ओके, नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए कंप्यूटर के संदर्भ में ए एल यू का तात्पर्य है, तो वही है हम लोग पढ़ चुके हैं दोस्तों। ऑप्शन नंबर देखिए arithmetic logic unit, option number B सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, देखिए एम एस एक्सेल 2007 में निम्न में से कौन सी फंक्शन कुंजी स्पेलिंग को एक्टिवेट करती है, तो स्पेलिंग को पूछा गया है दोस्तों, है ना। स्पेलिंग कई बार देखिए घुमा फिरा कर पूछा गया है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही है, एफ सेवन से स्पेलिंग एंड ग्रामर खुल जाता है। ओके, अगला प्रश्न देखिए एक्सेल जे सिक्स में जैसे एक अक, है ना अक्ष अक्षरांकीय संयोजन का अर्थ निम्न होता है, तो बी है दोस्तों केवल फॉर्मेट, ठीक है। चलिए वो वाला प्रश्न मेरे को भी समझ में नहीं आया। देखिए देखिए प्रेजेंटेशन को खाली स्थान भी कहते हैं, प्रेजेंटेशन को खाली स्थान भी कहते हैं दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर क्या है, स्लाइड शो भी कहते हैं। ओके, इसी में तो होता है स्लाइड शो, जितने भी हम लोग बनाते हैं, जैसे हम लोग का करेंट अफेयर बनता है पीपीटी में ही बनता है, ठीक है, पीपीटी बोलते हैं ना स्लाइड शो, प्रेजेंटेशन में उसके बाद स्लाइड शो के बाद उसको वीडियो बनाते हैं, ठीक है। ये वाला प्रश्न, आजकल सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस है, तो देखिए सबसे अधिक प्रयोग होने वाले दोस्तों इनपुट डिवाइस कौन सा है, तो देखिए आपका सी सही है, कीबोर्ड। ओके, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस समूह में केवल आउटपुट डिवाइस है, केवल आउटपुट डिवाइस दोस्तों देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी सही है, प्लाटर, प्रिंटर और मॉनिटर, ये क्या है आपका आउटपुट डिवाइस है, ऑप्शन नंबर डी सही है। ओके, अगला प्रश्न देखिए प्लाटर भी आउटपुट डिवाइस है ना, ध्यान दीजिएगा इसको, है ना, नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए देखिए, देखिए अपनी पहचान को गलत बताकर अपने गोपनीय जानकारियों को प्राप्त करने का प्रयास क्या कहलाता है दोस्तों, तो क्या कहलाता है, देखिए अपनी पहचान को गलत तरीके से बताकर दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही है, फिशिंग। और आजकल यही सब कर रहे हैं फिशिंग, ठीक है, तो यही है, है ना, तो देख लो फिशिंग, फिशिंग नहीं करना है ना, देखिए फिशिंग है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा फिशिंग। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, ये है देखिए पोस्ट का पूरा नाम क्या है दोस्तों? देखिए पोस्ट का जो पूरा नाम है दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, पावर ऑन सिस्टम टेस्ट, ठीक है, पावर ऑन सिस्टम टेस्ट नहीं है तो ये दोस्तों माफ़ करिएगा, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, ठीक है। तो कभी-कभी देखिए हम भी कंफ्यूज हो जाते हैं, इतना सारा प्रश्न है, है ना, तो देख लीजिएगा ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। और हम लोग रिकॉर्ड कितना समय कर रहे हैं पता है आपको, सुबह जल्दी जल्दी उठ के करत हवन, तो वीडियो ला शेयर कर दिया भैया, है ना। चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, कंपाइलर है तो कंपाइलर क्या है दोस्तों देख लीजिएगा, ए बी सी या डी है दोस्तों, देख लीजिए। तो इसका जो सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर देखिए बी सही है दोस्तों। एक प्रोग्राम है ना, एक ऐसा प्रोग्राम जो उच्च स्तरीय भाषा में लिखित प्रोग्राम को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है, तो ऑप्शन नंबर आपका क्या है, बी सही है। क्या ये उच्च स्तरीय भाषा को, है ना, हाई लेवल लैंग्वेज में जो लिखे गए प्रोग्राम को दोस्तों उसको क्या है, मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है, ठीक है, कंपाइलर। देखिए कोबोल भाषा का प्रयोग किया जाता है दोस्तों, तो कोबोल भाषा का प्रयोग किया जाता है व्यावसायिक रूप से, ठीक है, ऑप्शन नंबर ये सही है, ध्यान दीजिएगा। चलिए जल्दी जल्दी बढ़ते हैं हम लोग। ये शब्द जिन्हें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ने अपने प्रोग्राम के लिए अलग रखा है कहलाता है दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर आपका देखिए बी सही है, रिजर्व वर्ड्स, ठीक है। और हमको अभी करेंट अफेयर भी बनाना है दोस्तों, तो इसीलिए जल्दी जल्दी है। डाटाबेस में प्राइमरी की का जो उद्देश्य है क्या है, तो डाटाबेस में प्राइमरी की का जो उद्देश्य है दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, रिकॉर्ड को यूनिक ढंग से पहचानना। ओके, अगला प्रश्न देखिए, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है दोस्तों, ए बी सी या डी क्या होता है, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, डाटाबेस को क्रिएट है ना, मेंटेन और कंट्रोल है ना, कंट्रोल्ड एक्सेस उपलब्ध कराने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर, ठीक है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ओके, देखिए साधारण शब्दों में नेटवर्क का नेटवर्क कहलाता है, तो नेटवर्क का नेटवर्क क्या कहलाता है, तो नेटवर्क का नेटवर्क दोस्तों ऑप्शन नंबर डी कहा जाता है, इंटरनेट, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये है, वेब अस्तित्व में आया, तो सबसे पहले ये दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही है, अमेरिका में आया है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, नए डॉक्यूमेंट के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट है, तो नया डॉक्यूमेंट कीबोर्ड, नया डॉक्यूमेंट बनाने के लिए ऑप्शन नंबर बी सही है दोस्तों, कंट्रोल प्लस एन बटन दबाएंगे। निम्नलिखित में से कौन एक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है दोस्तों, बाकी ऊपर का तीनों है दोस्तों। विंडो क्या है, विंडोज़ क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए कंप्यूटर एक प्रकार का डिवाइस है, तो कंप्यूटर दोस्तों एक प्रकार का डिवाइस है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी सही है। देखिए कम, <clears throat> कंप्यूटर के माध्यम से क्या परिणाम प्राप्त नहीं किया जा सकता, तो कंप्यूटर के जो है है ना, परिणाम से थिंकिंग प्राप्त नहीं किया जा सकता, ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है। बाकी सभी प्राप्त किया जाता है, है ना, प्रोसेस प्रोसेस होके आउटपुट दिया जाता है। देखिए प्रथम गणना करने वाला डिवाइस कौन सा है, तो प्रथम गणना करने वाला डिवाइस लइका खिलवाड़ी प्रश्न है, लेकिन बनना चाहिए ऑप्शन नंबर ए सही है, एबेकस, ठीक है। चलिए ये वाला प्रश्न, निम्न में से क्या Computer का प्रकार है? तो Computer का प्रकार है दोस्तों ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पर दिया गया है सी सही है आपका, सुपर Computer ये Computer का प्रकार है। देखिए एक Computer के चार प्रमुख कार्यों का है ना, निम्न में से कौन सा सही क्रम है? तो सही क्रम पूछा गया Computer के कार्यों का चार प्रमुख, तो ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों। पहले इनपुट करेगा, इनपुट करने के बाद वो प्रोसेस करेगा, प्रोसेस करने के बाद क्या करेगा, वो आउटपुट दिखाएगा, आउटपुट दिखाने के बाद स्टोर कर लेगा, ठीक है, ऐड कीजिएगा ये सब। चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, निम्न में से क्या Computer का मूल कार्य नहीं है? तो Computer का जो है मूल कार्य नहीं है दोस्तों टेक्स्ट कॉपी करना, कई बार पूछा गया है टेक्स्ट कॉपी करना मूल कार्य नहीं है, ध्यान दीजिएगा। लड़का खिलवाड़ी प्रश्न लगता है लेकिन फिर भी दिमाग में ऐड कीजिएगा। देखिए दूसरे पीढ़ी दूसरे पीढ़ी के Computer में प्रयोग किए जाने वाले घटक का क्या नाम है? तो याद रखना है दोस्तों ऑप्शन नंबर है ना डी सही है, ट्रांजिस्टर। इसका है ना ट्रिक सुन लीजिए, ये ट्रांजिस्टर है, ट्रांजिस्टर मतलब तीन टांग वाला, और आपको क्या याद रखना है, तीन टांग वाला है मतलब एक कम लेना है, दूसरे पीढ़ी वाला दो, ठीक है, याद रखिएगा इसको। ओके, अगला प्रश्न देखिए, Computer की सर्वाधिक तेज, सर्वाधिक शक्तिशाली तथा सर्वाधिक मूल्यवान श्रेणी कहलाती है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, ये है आपका सुपर Computer. एक से अधिक प्रोसेसर वाला Computer कहलाता है दोस्तों, तो मल्टी है ना, मल्टी प्रोसेसर कहलाता है, ठीक है। एक से अधिक प्रोसेसर रहेगा तो क्या, मल्टी प्रोसेसर, ठीक। देखिए माइक्रो प्रोसेसर आधारित एक कंप्यूटिंग यंत्र है, तो माइक्रो प्रोसेसर आधारित Computer क्या है दोस्तों, पर्सनल Computer है ना, उसी में तो लगा रहता है माइक्रो Computer, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ओके, तो डेस्कटॉप Computer में भी किसका उपयोग करते हैं, तो याद रखना है माइक्रो प्रोसेसर का। ओके, कुकुर लोग भूख रहे हैं, मैं क्या कर सकता हूँ आधी रात को। देखिए पर्सनल Computer का जनक कौन है, तो पर्सनल Computer का जनक है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर ए सही है, एडवर्ड रॉबर्ट, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न ये है, देखिए आज तक Computer की कुल पीढ़ी ज्ञात है, तो आज तक दोस्तों Computer की जो है पांच पीढ़ी हमको मालूम है, कितना, पांच पीढ़ी मालूम है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न ये है, देखिए Computer की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता इसके उपयोग को आकर्षण बनाती है, तो कौन सी विशेषता Computer के उपयोग को है ना आकर्षण बनाती है, तो सभी है दोस्तों, सूचना का स्टोर हो जाता है भैया, है ना, रिट्राइवल पुनः प्राप्ति हो जाता है, और परिशुद्धता एवं गति हो जाता है, ठीक है, परिशुद्धता है ना, परिशुद्धता का देख लीजिएगा इंग्लिश क्या नाम होता है, गति स्पीड होता है, केवल ऑटोमेटिक ऑपरेशन कर सकता है, उपयुक्त सभी है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, है ना। ऐसा अगर शुद्ध हिंदी में रहेगा तो आपको क्या है, इंग्लिश में भी देखना है, है ना। नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए इस पीढ़ी में Computer का आकार बहुत बड़ा होता है, तो कौन सी पीढ़ी में दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर देख लीजिएगा एक, तो पहली पीढ़ी में Computer इतना बड़ा था कि मेरा जो है छोटा सा कुरिया समा जाता, ठीक है, कुरिया। ओके, चलिए कुरिया को क्या बोलते हैं, <clears throat> कुरिया मतलब छोटा सा घर होता है भाई, है ना। तो शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, मुझे भी थोड़ा सा धन मिल जाए दोस्तों, आपका तो नौकरी लग जाएगा, है ना। चलिए <clears throat> देखिए Computer शब्द निम्नलिखित में से किस भाषा में लिया गया है, तो Computer शब्द दोस्तों ये दोस्तों आपका लैटिन भाषा से लिया गया है। ओके, ध्यान दीजिएगा। अगला देखिए मिनी कंप्यूटर्स को खालिस्तान computer भी कहा जाता है दोस्तों। तो मिनी computer को देख लीजिएगा ए बी मिडरेट, है ना, मिनी computer को मिडरेंज computer भी कहा जाता है। ये तो मेरे को भी मालूम नहीं था, ध्यान दीजिएगा। ओके, देखिए जितने भी MCQ है दोस्तों बहुत ही मुश्किल से जुगाड़ किया जाता है, है ना, बनाया जाता है। अभी तो बहुत सारा MCQ बचा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा बस। देखिए डेस्कटॉप Computer निम्न, डेस्कटॉप Computer निम्न नाम से भी जाना जाता है, तो वही है डेस्कटॉप को हम लोग क्या है पर्सनल Computer के भी नाम से जाने जाते हैं, है ना। बहुत छोटा छोटा प्रश्न है लेकिन बहुत ही वैल्यू रखता है। देखिए निम्न में से किस पीढ़ी ने वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया, तो देखिए ये दोस्तों प्रथम पीढ़ी में जो है क्या है वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया गया है। देखिए पंच कार्ड का सबसे पहले खाली स्थान के द्वारा प्रतिपादित किया गया, तो A B C punch card Herman Hollerith, ठीक है, याद रखना हरमन होलेरिथ। ये अगला प्रश्न है। देखिए किस प्रकार का Computer किसी दिए गए समय पर सैकड़ों यूजर्स को सपोर्ट करता है, तो देखिए उपरोक्त सभी है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए ये वाला प्रश्न देखिए मल्टी प्रोग्रामिंग, मल्टी प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट है ना, कॉन्सेप्ट मल्टी प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट Computer की खालिस्तान जनरेशन में प्रस्तावित किया गया है। तो मल्टी प्रोग्रामिंग का जो कॉन्सेप्ट है दोस्तों ये किस पीढ़ी में आया है, तो तृतीय पीढ़ी में, ठीक है, याद रखना है थर्ड जनरेशन। ओके, देखिए प्रारंभिक संगणकों की, संगणकों मतलब क्या, संगणक मतलब क्या होता है, Computer होता है, ठीक है। प्रारंभिक कंप्यूटरों की तुलना में आज के आधुनिक Computer है, तो देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी सही है दोस्तों, है ना। देखिए प्रारंभिक क्या था, द्रुतर और क्षुद्रतर, ठीक है, बाकी इसका इंग्लिश नाम आप लोग देख लीजिएगा। चलिए देखिए खाली स्थान को संगणकों के प्रसिद्ध निर्माता के रूप में जाना जाता है, तो देख लीजिएगा दोस्तों, है ना, निर्माता के रूप में IBM एवं HP जाना जाता है, ठीक है। देखिए पहला इलेक्ट्रॉनिक कौन सा था, तो पहला इलेक्ट्रॉनिक दोस्तों ए था, एनिएक, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ओके, चलिए ये वाला प्रश्न देखिए खाली स्थान का उपयोग Computer की दूसरी जनरेशन में किया गया था, तो खाली स्थान का उपयोग वही है दोस्तों, ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, दूसरी जनरेशन में बोला ट्रांजिस्टर तथा डायोड, ठीक है, ऐड कीजिएगा, ट्रिक बता दिए हैं। देखिए निरंतर आंकड़ों पर काम करने वाला Computer कहलाता है, तो निरंतर आंकड़ों पर काम करने वाला Computer क्या है दोस्तों, एनालॉग Computer कहलाता है, ठीक है, याद रखिएगा एनालॉग Computer है ना, जो पेट्रोल टंकी में होता है ना, किस प्रकार का Computer है, एनालॉग, ठीक है। देखिए पर्सनल Computer या डेस्कटॉप Computer किसके उदाहरण है, तो पर्सनल Computer और डेस्कटॉप Computer दोस्तों माइक्रो Computer के उदाहरण है, ठीक है। देखिए है ना, कोयल की आवाज़ है, मतलब पाँच बजने वाला होगा, यही है। देखिए Computer का हिंदी नाम क्या है दोस्तों, तो संगणक है, ठीक है। देखिए Computer पांच मूल ऑपरेशन क्रियान्वित करता है, जो क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर देख लीजिएगा। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है, प्रोसेस, प्रक्रिया, ठीक है। चलिए ये वाला प्रश्न देखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ से हम लोग डील करने की कोशिश करेंगे। ओके, चलिए देखिएगा ये है, है ना, टाइम होगा तो जिनको अगर बोर लग रहा होगा दोस्तों वो लोग स्किप कर सकते हो मेरे दोस्तों, ठीक है, मितानो, है ना, ज़बरदस्ती नहीं है भैया, है ना। चलिए देखिए यह है दोस्तों कि सबसे अच्छी गुणवत्ता के जो है ग्राफिक्स मुद्रण प्रदान करता है दोस्तों कौन, तो सबसे अच्छी जो है गुणवत्ता के जो है ग्राफिक्स मुद्रण प्रदान करता है तो देखिए प्लाटर करता है, ध्यान दीजिएगा प्लाटर है ना, तो प्लाटर ये है, इसमें जो है उच्च गुणवत्ता वाले बड़े जो है बहुत बड़ा जो है हमको बहुत बड़ा और बहुत अच्छा वाला डिज़ाइन, बहुत बड़ा मस्त क्वालिटी वाला अगर हमको छापना है तो हमको क्या करना पड़ेगा, प्लाटर का यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। और प्लाटर दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि प्लाटर जो है तीन प्रकार के होते हैं, क्या, drum plotter, flat bed plotter और इंकजेट प्लाटर, ओके, याद रखना, पूछा जा सकता है एग्जाम में। देखिए इनपुट और आउटपुट डिवाइस Computer से खाली स्थान के माध्यम से जुड़े होते हैं दोस्तों, तो किससे जुड़े होते हैं भैया, तो छोटे छोटे उसमें क्या लगेंगे है ना, खोचका, खोचका है ना, खोचका, छोटे छोटे खोचका लगे हुए वही खोचका को क्या बोलते हैं, पोर्ट्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये बी है ना, पोर्ट्स लगे होते हैं, है ना। चलिए, और आप लोग बोलेंगे कि ज़्यादा बात करता है दोस्त, है ना, नहीं भाई इतना सारा MCQ बना बता रहे हैं यार एक से डेढ़ घंटे में, और क्या चाहिए आप लोग को भैया, है ना, तो शेयर कर दीजिएगा। देखिए वेब क्रॉलर को खाली स्थान भी कहा जाता है, तो वेब क्रॉलर को दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका सी कहा जाता है, वेब स्पाइडर, ठीक है, याद रखना है वेब स्पाइडर। चलिए नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए निम्न में से कौन सा प्रॉपर्टीज मालिकाना ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है, तो मालिकाना ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है दोस्तों, ऑप्शन नंबर कौन सा है, हैकू, ठीक है, हैकू ये दोस्तों मालिकाना ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ओके। और देखिए पर्सनल Computer के लिए एक मुफ्त और ओपन ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, याद रखना है। हैकू क्या है, है ना, तो याद रखना है। बाकी ये M A M Mac O S, Windows, M S DOS, ये क्या है आपका, है ना, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। बाकी दोस्तों ये हैकू जो है क्या है आपका, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम, मुफ्त में है, ठीक है, फ्री में है। बाकी विंडोज़ के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको पैसा देना पड़ेगा, है ना, पैसा देंगे तब आप एक्टिवेट होगा वो, ठीक है। लैपटॉप को खरीदते हैं तो उसमें ऐसे ही थोड़ी मिल जाता है भैया, है ना, तो ये याद रखिएगा, है ना, ये ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि मुफ्त में है, हैकू, ओके। चलिए देखिए वही है, यहाँ पर देख लीजिएगा, थोड़ा सा दिया गया दोस्तों कि मालिकाना सॉफ्टवेयर दोस्तों क्या है, सॉफ्टवेयर का जो है उचित लाइसेंस खरीदने के बाद ही दोस्तों प्राप्त होता है। मतलब सॉफ्टवेयर जो है ये मालिकाना वाले में दोस्तों हम लोग लाइसेंस अगर लेंगे तो खरीदना पड़ेगा, है ना, लाइसेंस के लिए उसको क्या है हमको खरीदना पड़ेगा, उनको ही क्या बोलते हैं, मालिकाना सॉफ्टवेयर बोलते हैं। और मालिकाना सॉफ्टवेयर दोस्तों उस सॉफ्टवेयर को कहते हैं जो निजी और स्वामित्व नियंत्रण और विशिष्ट लाइसेंस के शर्तों पर दिया जाता है। मतलब ये है दोस्तों लाइसेंस, लाइसेंस दिया जाता है, बस वही है, ठीक है, याद रखना है। जैसे आपका एम एस विंडोज़ हो गया, ये फ्री में नहीं है, ओपन सोर्स नहीं है, सीधी तरह से याद रख सकते हो, क्लोज सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। M S Windows, Mac O S, Apple, P S three OS, है ना, तो ये याद रखिएगा, है ना। उसी प्रकार ये भी याद रखना है, ये अगर मालिकाना सॉफ्टवेयर पूछ रहा है, है ना, तो ये भी याद रखना है कि नॉर्टन एंटीवायरस ये भी क्या है, मालिकाना सॉफ्टवेयर है, ठीक है, तो ये सब है, ध्यान दीजिएगा, ओके। चलिए देखिए निम्न में से क्या computer के लिए नुकसानदायक है दोस्तों? तो नुकसानदायक क्या है दोस्तों? वायरस है, हम लोग देख चुके हैं ना, तो बी सही आंसर है। अब देख लीजिएगा दोस्तों कुछ वायरस है और, और ये वायरस के प्रकार हैं। देखिए कॉन्फ्लिकर वायरस है, और देखिए ये नोट डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में बनता नहीं है। मेरबूट वायरस है, लिप्स वायरस है, है ना, स्टोरन वायरस है। देखिए कोयल का आवाज़ कितना बढ़िया है भाई। और जो लोग ये है कि आप, अगर आप लड़की हैं, है ना, और एग्ज़ाम की तैयारी करें तो आपके लिए तो बहुत ज़रूरी है भैया एग्ज़ाम का जो है तैयारी करना और वैकेंसी निकालना, है ना। तो नहीं तो फिर क्या करना पड़ेगा आपको जीवन भर, है ना, वही है, ठीक है, चूल्हा चौका, ठीक है। तो आपके लिए तो बहुत ज़रूरी है मस्ट, कोई ना कोई पहले से छोटा पोस्ट या बड़ अपने हिसाब से कोई अच्छे से पोस्ट पहले लीजिए, है ना। जितने भी बहनें हैं सुन रही हैं तो वही है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, नहीं तो फिर ज़िंदगी क्या है, चूल्हा चौका और उसके बाद ये एक साल के बाद तो जल्दी आजकल बच्चा हो जा रहा है, है ना, तो पूरा ज़िंदगी ख़त्म, ठीक है। चलिए वही है, सुन लीजिएगा, इग्नोर करना है तो इग्नोर कर लीजिएगा, जो फैक्ट है सो फैक्ट है दोस्तों, ठीक है। देखिए ये है लिप्स है, है ना, lips virus, storm worm virus, Mydoom और बेस्ट ट्रोजन हॉर्स। कौन खटखटा रहा है भाई सुबह सुबह से दरवाज़ा को यार। <clears throat> मेलिसा है, ठीक है, आई लव यू है, यू ब्रिन है, ठीक है, ऐड कीजिएगा। चलिए और ये दोस्तों वायरस है, जितने भी वायरस है दोस्तों ये सब लिस्ट है, है ना, निमिंडा आई लव यू, स्टैकनेट्स, कॉन्फ्लिकर, वेल्चिया, माइडुम, मॉरिस वॉर्म, एसक्यूएल, बाकी ये सब पढ़ लीजिएगा, है ना, मैं कई बार बता चुका हूँ, ठीक है। बस ये इसको भी ध्यान लीजिएगा कि हैप्पी बर्थडे जोशी, ये जो है, है ना, हैप्पी बर्थडे जोशी, ये भारत में दिखने वाला जो है computer वायरस है, ठीक है, याद रखना है। देखिए चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक computer मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर नहीं है? तो मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर नहीं है दोस्तों, ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, एम एस एक्सेस ये मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर नहीं है। बाकी आपका दोस्तों पावर पॉइंट हो गया, पेंट ब्रश हो गया, फोटोशॉप, कोरल ड्रा, है ना, और आपका CAD CAM, three D Max, ये सब क्या है, पिकासा भी क्या है दोस्तों आपका मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर है, ठीक है, ऐड कीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए एम एस एक्सेल का फाइल एक्सटेंशन क्या बनता है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, याद रखना है, ठीक है, डॉट एक्स एल एस है ना। और 2007 में कौन सा एक्सटेंशन बनता है आप लोग कमेंट्स करिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न ये है, देखिए निम्नलिखित में से कौन सा एक स्कैनर के प्रकार नहीं है दोस्तों? तो स्कैनर के प्रकार पूछा गया है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, A B C D E F, है ना। इतना सारा तो आप बोलेंगे कि Computer एग्जाम में इतना सारा ऑप्शन नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर तो होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, इंकजेट स्कैनर, ये दोस्तों स्कैनर के प्रकार नहीं है। बाकी उपरोक्त जो है ए से लेकर ई तक ये स्कैनर के प्रकार हैं, ठीक है। फ्लैट बेड स्कैनर है ना, sheet fed scanner, hand held scanner और आपका ड्रम स्कैनर और आपका फाइल स्कैनर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न ये है, देखिए मैग्नेटिक टेप ड्राइव किस प्रकार की जो है डिवाइस है, तो मैग्नेटिक टेप ड्राइव दोस्तों ये इनपुट डिवाइस है। कहीं कहीं पर आउटपुट भी लेता है दोस्तों, लेकिन हम क्या लिए हैं, इनपुट लिए हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, ये विवेक से काम लीजिएगा। चलिए देख लीजिएगा, ये जितने भी है दोस्तों ग्राफिक्स, जितने भी इनपुट डिवाइस है यहाँ पर दिया गया है, है ना। तो ग्राफिक्स टैबलेट और आपका कैमरा हो गया, video capture hardware, MID keyboard, mouse, scanner, mic, speech recognition, track balls और आपका web cam system, bar code reader, digital camera, है ना, गेम पैड हो गया, टच पैड हो गया, टच पेन हो गया, O M R, O C R, joystick, keyboard, microphone और आपका देखिए punch card reader, M I C R, magnetic tape drive, है ना, ये सब क्या है आपका, है ना, याद रखिएगा, है ना, इनपुट डिवाइस है। ओके, अगला प्रश्न देखिए सी डी रोम में फाइल कॉपी करने की प्रक्रिया कहलाती है दोस्तों, तो बर्निंग कहलाती है, ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए निम्न में से कौन सा एक प्रकार का मॉनिटर पोर्ट है, तो मॉनिटर पोर्ट एक प्रकार का है दोस्तों, कौन सा है आपका, ऑप्शन नंबर आपका डी सही है दोस्तों, उपरोक्त सभी, ठीक है, जिनको हम लोग वीजीए पोर्ट भी बोलते हैं, डीवीआई पोर्ट भी बोलते हैं और आपका डिस्प्ले पोर्ट भी बोलते हैं, प्रदर्शन पोर्ट, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ओके, इसका जो पूरा नाम है वीजीए, है ना, वीजीए का फुल फॉर्म क्या है, डिजिटल डिजिटल विजुअल इंटरफेस। और देखिए वीजीए का, है ना, है ना, डीवीआई का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, डिजिटल विजुअल इंटरफेस। और आपका देखिए, है ना, ये वीजीए का वीडियो ग्राफिक्स एरे, ठीक है, ऐड कीजिएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। ये देखिए प्रमुख अद्यतन के बीच सर्च इंजन परिणाम में पदों का उथल वर्णन करने के लिए सामान्यतः प्रयोग किए जाने वाले शब्द है, तो ये डी है, शफिंग, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए स्वयं प्रतिलिपि कारक प्रोग्राम है। देखिए स्वयं अपने जो है अपने आप जो है प्रतिलिपि बना लेते हैं, कौन सा वायरस दोस्तों, वॉर्म, ठीक है, ऐड कीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी सही है, वॉर्म। देखिए दो या दो से अधिक इमेज को मिश्रित करके एक नया इमेज बनाने की तकनीक निम्न में से क्या कहलाती है दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही है, मॉर्फिंग। क्या कहलाती है, मॉर्फिंग। ओके, अगला प्रश्न ये देखिए क्या चार चीज़ें इंटरनेट से जोड़ने के लिए आवश्यक हैं, तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, Computer चाहिए, है ना, आईएसपी चाहिए, मॉडेम विथ टेलीफोन लाइंस और आपका क्या चाहिए, है ना, कम्युनिकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है। चलिए देखिए निम्न में से कौन सा जो है ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है दोस्तों तीनों, ठीक है, उबंटू भी है, फेडोरा भी है और आपका है ना सोल, है ना, ये सोलस या सोलरो भी बोलते हैं, ठीक है, देख लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी सही है, ये operating open source operating system है, ठीक है। चलिए उपरोक्त तो सभी है, बाकी ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम का यहाँ पर लिस्ट दिया गया है, देख लीजिएगा। चलिए देखिए निम्न में से कौन सा स्टोरेज मीडिया केवल सीक्वेंशियल सी एक्सेस प्रदान करता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, केवल सीक्वेंशियल एक्सेस प्रदान करता है कौन सा जो है स्टोरेज मीडिया, तो ये आपका ऑप्शन नंबर देखिए सी सही है, मैग्नेटिक टेप। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जा सकता है, ध्यान दीजिएगा। तो याद रखना है दोस्तों, एक होता है सिक्वेंशियल एक्सेस और एक होता है क्या, रैंडम एक्सेस। तो रैंडम एक्सेस दोस्तों हाई, ये जो है हार्ड डिस्क, देखिए रैंडम एक्सेस दोस्तों हार्ड डिस्क किसी भी स्थान पर डेटा को क्या है, जल्दी से वह बड़ी कुशलता के साथ एक्सेस करने की जो है अनुमति देता है, रैंडम एक्सेस, उसको क्या बोलते हैं, रैंडम एक्सेस। और हार्ड डिस्क में ये होता है, ठीक है। और आजकल के दोस्तों सभी कंप्यूटर रैंडम एक्सेस का जो है उपयोग करते हैं, क्योंकि ये जो है यूज़र का समय बचाता है। वहीं याद रखना है कि सिक्वेंशियल एक्सेस क्या करता है, ये दोस्तों सिक्वेंशियल डिवाइस डिवाइस होता है जिसमें डेटा को क्रम से रखा जाता है, जैसे ए बी सी या डी क्रम से रखते हैं और वो उसी क्रम में ही दोस्तों उसको क्या है एक्सेस करेगा। आप बोलोगे कि हमको डी वाला चाहिए तो नहीं, डी वाला में आने के लिए पहले क्या करना पड़ेगा, पहले ए को पार करना पड़ेगा, फिर बी को पार करना पड़ेगा, फिर सी को, ऐसे करके, ठीक है। तो वो हो गया आपका सिक्वेंशियल, ठीक है। ऐड कीजिएगा। चलिए देख लीजिए यहाँ पर ये है इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, सेक्वें-, सेक्वेंशियल एक्सेस जो है डिवाइस, सेक्वेंशियल एक्सेस डिवाइस कौन कौन सा है आपका, सिर्फ टेप, मैग्नेटिक टेप ड्राइव को याद रखना है, मैग्नेटिक टेप को। बाकी डायरेक्ट, डायरेक्ट एक्सेस है ना, डायरेक्ट एक्सेस भी होता है और उसको क्या बोलते हैं, रैंडम एक्सेस डिवाइस भी बोलते हैं। उसमें आपका मैग्नेटिक डिस्क आएगा, ठीक है। मैग्नेटिक डिस्क के अंतर्गत देख लीजिएगा फ्लॉपी डिस्क, हार्ड डिस्क और जिप डिस्क, जिप और आपका देखिए है ना डिस्क पैक और विनचैट, विनचेस्टर डिस्क ये पूछता है, याद रखना है। विनचेस्टर भी क्या है आपका मैग्नेटिक, ये आपका डायरेक्ट एक्सेस डिवाइस है, रैंडम एक्सेस डिवाइस है, ठीक है। मैग्नेटिक टेप ड्राइव अलग है दोस्तों, मैग्नेटिक डिस्क अलग है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसको, ओके, याद रखना है ना। और ये ऑप्टिकल डिस्क में भी दोस्तों आपका देखिए सी डी रोम हो गया, C D R, C D R W, ये भी क्या है आपका डायरेक्ट डायरेक्ट एक्सेस डिवाइस है। और मेमोरी स्टोरेज डिवाइस जिसमें आपका फ्लैश ड्राइव भी आता है और आपका मेमोरी कार्ड भी आता है, ये भी क्या है डायरेक्ट एक्सेस है, ठीक है, तो माफ़ करिएगा रैंडम एक्सेस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, यह है देखिए एनालिटिक इंजन का आविष्कार किसने किया है, कई बार पूछा गया दोस्तों, ब्लेज पास्कल, ऑप्शन ए सही है। देखिए वेब पेज को देखने के लिए खालिस्तान सॉफ्टवेयर का जो है उपयोग होता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है, ब्राउजर। देखिए उच्च गुणवत्ता वाली है ना, तो ये तो कई बार पूछा गया दोस्तों। देखिए ये वाला प्रश्न देखते हैं, देखिए निम्न डिवाइस में से किसका सबसे तेज एक्सेस टाइम है, तो निम्न डिवाइस में दोस्तों किसका जो है सबसे तेज एक्सेस टाइम है, तो सेमीकंडक्टर मेमोरी, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन ए सही है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं अर्धचालक मेमोरी, ओके, याद रखिएगा, है ना। अगला प्रश्न देखिए एक्सेल सीट के एक पूरे कॉलम का जो है चयन करने के लिए आवश्यक शॉर्टकट की है, तो वही है दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, इसमें सी फंस मत जाइएगा ना, इसमें दोस्तों ऑप्शन नंबर ए है control plus space bar, C T R L plus space bar, ठीक है। पूरे स्तंभ है ना जो सीट है उसका पूरा जो है कॉलम को एक साथ चयन करने के लिए दोस्तों ऑप्शन नंबर ए दबाते हैं, कंट्रोल प्लस स्पेस बार, ठीक है। ऐड कीजिएगा, पूछा जा सकता है एग्जाम में, देख लीजिएगा। और बायोस कहाँ से आ गया भाई यहाँ पर देख लीजिएगा, बायोस का फुल फॉर्म यहाँ पर देख लीजिएगा, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम होता है, ठीक है। चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, एक वीडियो खाली स्थान तार में से बना होता है दोस्तों, तो फ्रेम से बना होता है, ध्यान दीजिएगा।
एक्सेल सीट की एक पंक्ति छुपाने के लिए शॉर्टकट की है, तो एक्सेल पंक्ति छुपाने के लिए दोस्तों शॉर्टकट की है C T R L plus nine button. प्रयोग पर आधारित है, मेरे स्वयं के द्वारा बनाया गया प्रश्न है ये, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसको, ओके। और देखिए यहाँ पर सभी प्रकार के प्रश्न शामिल किया गया है ना, ऐसा नहीं है कि कोई एक टॉपिक छोड़ दिया गया है, ठीक है। चलिए देखिए, joint photography expert group JPG को संक्षिप्त रूप करने के लिए उपयोग होता है। तो दोस्तों ये किसको जो है संक्षिप्त करने के लिए होता है, वीडियो को होता है कि पिक्चर को होता है कि इमेज को होता है? तो ये दोस्तों इमेज को होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इमेज को, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, किसी व्यक्ति के पहचान की हेराफेरी कर किसी व्यक्ति की जो है गोपनीय सूचना प्राप्त करना किस प्रकार का जो है प्रयास है? फिशिंग। दो बार प्रश्न पूछा गया है भाई, कैसा सेट किया है ये प्रश्न। देखिए, सीपीयू के द्वारा है ना प्रोसेस किए जा रहे प्रोग्राम या डेटा को है ना संग्रहित करने के लिए कौन सी कंप्यूटर मेमोरी का उपयोग किया जाता है? तो नो नॉन वोलेटाइल मेमोरी का उपयोग करते हैं ना भाई, है ना, या फिर बी का उपयोग करते हैं इंटरनल मेमोरी, ठीक है, देख लीजिएगा। तो इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर देखिए बी सही है, इंटरनल मेमोरी, ठीक है, ऐड कीजिएगा। चलिए देखिए, चीन में सबसे प्रसिद्ध है ना इंजन निम्न में से कौन सा है? तो सबसे प्रसिद्ध इंजन दोस्तों बैदू है, ठीक है, चीन में, याद रखना बैदू। देखिए टेबल बनाया जा सकता है दोस्तों, तो टेबल कहाँ बनाया जा सकता है? एम एस वर्ड में, एम एस पावर पॉइंट में, एम एस एक्सेल में। तो देखिए टेबल तो सभी जगह बनता है, है ना, तो ये एम एस वर्ड में भी बनता है, पावर पॉइंट में भी बनता है और एक्सेल में भी बनता है, तो उपयुक्त सभी लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए, कंप्यूटर चालू होने पर वायरस क्या एग्जीक्यूट करता है? तो कंप्यूटर चालू होने पर दोस्तों सबसे पहले आपका बूट सेक्टर वायरस को एग्जीक्यूट करता है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर आपका देखिए सी सही है, है ना। तो देखिए मैं मार्क नहीं लगा रहा हूँ ना, ठीक है, तो आप लोग ऐसा मत समझिए कि मार्क नहीं लगा रहा है, ठीक है, पेन टच पेन काम कर रहा है, है ना, तो जल्दी जल्दी इसीलिए है। चलिए देखिए, कंप्यूटर का कौन सा भाग वायरस से प्रभावित होता है? तो कंप्यूटर का दोस्तों सभी भाग वायरस से प्रभावित होता है। शरीर में अगर कोई बीमारी लग जाए तो पूरा बॉडी, पूरा सर्च इंजन, पूरा बॉडी, पूरा रथ जो है दर्द देता है ना, वही कंप्यूटर का जो है वायरस आ जाएगा तो उसमें सब प्रभावित होगा, हार्डवेयर से लेकर सॉफ्टवेयर तक, ठीक है, प्रोग्राम भी अतड़ी वतड़ी सब प्रभावित होगा, तो ध्यान दीजिएगा सभी, ओके। देखिए निम्न में से कौन सा एक वेब ब्राउजर नहीं है? तो वेब ब्राउजर नहीं है दोस्तों ए बी सी या डी, वही है फायरफॉक्स दोस्तों क्या है वेब ब्राउजर है, ओपेरा क्या है वेब ब्राउजर है, सफारी क्या है वेब ब्राउजर है। लेकिन दोस्तों ए जो है क्रोम क्या है, एक क्रोम क्या है एम एस क्रोम, तो याद रखना है क्रोम ओ एस पूछा गया तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। निम्न में से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है? तो नहीं है पूछा गया दोस्तों। गूगल जो है क्या है सर्च इंजन है, याहू जो है क्या है ये नहीं है दोस्तों, याहू आंसर पूछा गया, खाली याहू नहीं पूछा गया, ठीक है। बिंग ये है search engine, ask dot com ये भी क्या है सर्च इंजन, लेकिन बिंग आंसर ये दोस्तों नहीं है, ठीक है। चलिए देखिए निम्न में से किस शॉर्टकट की का उपयोग विंडो में सहायता मांगने के लिए, भाई कई बार पूछा गया है यार, कितने बार आएगा यार, दो बार आ गया है। निम्नलिखित में से कौन सा एक गलत है? तो battery, touch pen, mic, joystick. तो ये दोस्तों बैटरी जो है गलत है, बाकी टच पेन, माइक, जॉयस्टिक ये क्या है इनपुट डिवाइस है, ठीक है, ऐड कीजिएगा, ओके। चलिए ये वाला प्रश्न देखिए, किसी भी फाइल या ऑब्जेक्ट को रीनेम करने के लिए माउस की कौन सा बटन का उपयोग करते हैं? दो बार पूछा गया है ना, चलिए, है ना, राइट क्लिक का बटन यूज़ करते हैं, है ना, तो ये है, ठीक है। चलिए।